महिलाओं के यज्ञ करने से लेकर दिन में होंगे शादी-ब्याह,महाकुंभ में जारी होगी हिंदू आचार संहिता। करीब 350 वर्षों के बाद नई हिंदू आचार संहिता तैयार कर ली गई है। इसमें पूजा पाठ को लेकर कई सारे नियम तैयार किए गए हैं, जिसमें महिलाओं को यज्ञ करने की अनुमति, दिन में शादी करने जैसी चीजों के बारे में बताया गया है। इसे तैयार करने में चार साल का समय लगा है। नई हिंदू आचार संहिता, हिंदू कोड ऑफ कॉन्डक्ट बनकर तैयार है। प्रयागराज महाकुंभ 2025 प्रयागराज महाकुंभ 2025 में इस संहिता को जारी किया जाएगा। काशी विद्वत परिषद ने यह आचार संहिता तैयार की है। इसमें हिंदुओं के लिए पूजा पाठ के नियम और ज्यादातर रीति रिवाजों में बदलाव की संभावना है। महाकुंभ में इस पर मुहर लगने के बाद इसे औपचारिक रूप से जारी कर दिया जाएगा। नई हिंदू आचार संहिता का मकसद बदलते वक्त के साथ हिंदू संस्कृति के नियमों में कुछ बदलाव के साथ इसकी जड़ों से जुड़ाव कायम रखना है। बताया जा रहा है कि काशी विद्वत परिषद के निर्देशन में 50 से अधिक विद्वानों की एक टीम इस हिंदू आचार संहिता को बनाने पर काम कर रही थी। इसे बनाने में श्रीमद् भगवद गीता, रामायण, महाभारत, पुराण, मनुस्मृति, पाराशर स्मृति, देवल स्मृति की भी मदद ली गई है। अब तीन सौ इक्यावन साल बाद आचार संहिता तैयार हो गई है। आचार संहिता को तैयार करने में करीब चार साल का समय लगा और इसे सत्तर विद्वानों की टीम ने मिलकर तैयार किया है। हिंदू आचार संहिता में पूजा पाठ, अनुष्ठान, विवाह, मंदिर जाना और मंदिर में बैठने के नियम बनाए गए हैं। आचार संहिता में महिलाओं को भी वेदों के अध्ययन और यज्ञ करने की अनुमति दी गई है, लेकिन इसके लिए कुछ नियम बनाए गए हैं। इसमें हिंदू विवाह रात के बजाय दिन में करने की सलाह भी दी गई है। इस संहिता में यह भी कहा गया है कि ऐसे अनुष्ठान जिनका पश्चिमीकरण किया जा रहा है, जैसे बर्थडे सेलिब्रेशन आदि, उन्हें भारतीय परंपरा में किया जाना चाहिए। पोदाश अनुष्ठानों को भी सरल बनाया गया है। मतलब किसी की मृत्यु के बाद जो भोज खिलाया जाता उसकी न्यूनतम संख्या 16 रखी गई है। महाकुंभ में हिंदू आचार संहिता पर अंतिम मुहर शंकराचार्य और महामंडलेश्वर लगाएंगे। इसके बाद इसे देश भर में वितरित किया जाएगा। पहले चरण में करीब एक लाख कॉपियां बांटी जाएंगी।